नमस्कार दोस्तों मैं चंदरकांत आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल रियालिटी मैगनेट में और आज हम हैं पॉंधा में फूल्जैनी गाउं में जहां पे हम एक बारासो गज प्लॉट के बारे में डिटेल में डिसकस करेंगे और आप आपको हम इस जगह की खुबिया पताएंगे कि यहां पे क्यूं प्लॉट लेना चाहिए और अगर आप तीन-चार लोग मिलके लेना चाहते हैं तो यह लैंडड़ पच्छेस कर सकते हैं आई चलते हैं पॉंधा का नाम सुना होगा आपने देरहदुन में है पॉंधा से ल इसके साथ में एक फार्माउस भी बना हुआ अलड़ी दिखना आपको यह बहुत ही क्या रहा है आगे भी काफी सारे लोगा फार्माउस बना रहे हैं असल में यह प्लॉटिंग है और इस प्लॉटिंग के सबसे पहले वाले प्लॉट की मैं बात कर रहा हूं जहां पर मैं इस प्लॉटिंग के सबसे पहले वाले प्लॉट का फ्रेंट भी मुझे लगता कम से कम देट सो फिटका होगा लेट से दोसो फिटका फ्रेंट रही है और इसके दूसरे तरब भी चालिस फिटकी सड़क है और अगर हम सामने बात करें तो यह पूरा फॉरेस्ट रेंज है और इसके ठीक ऊपर यह आई-एस पांधा और यह कार जा रही है यह कार जा रही है पांधा जो बिधाली चली जाती है यहां से बिधाली लगबग 2,5 km की दूरी पर है बिधाली पैट्रोलियम उनिवर्सिटी का नाम आपने सुना होगा और यह वाली सड़क बहुत अछी यह नदी के साथ में लगती भी सारी प्रॉपटीज है और इसी सडक है काफी लोग आते जाते हैं और यह वाली सडक प्राइविट प्लॉटिंग है जिसमें बड़े-बड़े प्लॉट्स हैं कि दोदू बीगे का 5 बीगे का ऐसे प्लॉट्स है तो यहाँ पे तो ही है अपने 360-degree को मा रहा हूँ मुबाइल यह आपका 360-degree camera की हिसाब से आप देखे हैं चारो तरफ forest है और बीज-बीज में सडके हैं इस तरह की और यह connected है पॉंधा से बहुत ही prime location है मेरे हिसाब से क्योंकि यहां से clock tower you can't believe सिर्फ 10 km की दूरी पर यहां से clock tower है अभी मैं आपको सामने से दिखाता हूँ इस plot का एक तो front ही हो गया लगभग 40-50 feet का यह front हो गया मतलब front road that is 40 feet तो ही है यह अभी हम front में ही चल रहे हैं तो आप यह मान के चलो लगभग 200 feet का front है आप प्रोक्सी बता रहो अभी मैंने चेक नहीं किया है 200 feet का front है और यह सड़क चली जाती है उपर पॉंधा पॉंधा बिधोली नंदा की चौकी या फिर सुद्धोवाला और यह लेखें वाइट यहां से वाइट इंट्री है वाइट इंट्री सड़क है यह 40 feet की यह सोसाइटी में चली जाती है और यह हमारा plot यहा तो आप सड़क की चौड़ा ही देख सकते हैं यहां से लेकर यहां तक सड़क है इतनी चौड़ी सड़क है इसमें आप जो मर्जी वो commercial activity कर सकते हैं सारा approvals मिल जाता है यहां पर अभी मैं लैंड के अंदर आ चुका हूँ यह लैंड है इसकी exact मैं आपको front और width की जानकारी आपने description में डाल दूँगा आप देख लेना सूपब मतलब location ultimate front and depth आप इसमें दो या तीन plot भी निकाल सकते हैं बड़े शांदार तरीके से क्योंकि यह पूरा two side broad road है wide road है और back side में इसमें एक खुबसूरत नदी बहती है जो अभी फिलहाल गर्मी होने की विज़े से आज बंद कर दिया गया है क्योंकि उपर ही पानी की ज़्यादा जरूरत हो कि मुझे ऐसा लगता है तो अब हम अपने plot के अंदर आ चुके हैं नदी के पुष्टे के साथ लगती हुए यह प्लॉट है और यहां तक इसका पूरा वाइडनिंग जो लास्ट एरिया वह यहां तक है फिर अदर्स प्लॉट है फिर इस तरीके से हम अपने plot पे खड़े हैं आप यहां पर प्लॉट पे खड़े हो कि अगर इन केस आप यहां पे कुछ बनाते है तो ऐसा व्यू आएगा इसका है तो गो मुझे उम्मीद है यह वाली पर्स पर्टिक्लर प्रॉपर्टि आपको अच्छी लग रही होगी और अगर आपको यह प्रॉपर्रटि आच्छी लग आप बिल्कुल शिंथ होके कोई भी प्रापर्टी पचेस कर सकते हैं मेरा नाम चंद्रकान्थ है और नीचे के नीचे दिये गए नंबर पर आप मुझे फोन करें और इस प्रापर्टी से रिलेटेड या इसके अलावा आप मुझे इंफोर्मेशन ले सकते हैं इसका कोई चा अब बिल्कुल शिंग पूल में बच्चे नहारा ने पार्टी कर रहे हैं आप भी यहां पर अपना रिजॉर्ट बनाए अपना फामास बनाए और इंजॉय करें अब ग्रेट नाइस थैंक यू सो मच यहां से अगर हम नंदा की चौकी से आते हैं तो यह वाली सड़क है जो भविष में चौडी होने वाली है इसका अलेडी न्यूज में आर्टिकल आ चुका है और यह वो सड़क है जो कॉलागर चली जाती है पूलसैनी से और यहां से अगर हम यहां से लेफ्ट लेंगे नीचे तो हम अपने लोकीशन पर पहुंच जाएंगे फूलसैनी जहां पर यह बारसो गच का प्लॉट है और यह रस्ता आगे धौलास को चला जाता है स्ट्रेट यह डेवलप होता जा रहा है यह अरिया काता है